हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। और आज हम UPSC के बारे में बात करने वाले हैं। UPSC क्या है, क्या इसकी फुल फॉर्म है और क्या इसके काम है। अगर आपका भी सपना IAS IPS बनने का है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। बहुत से स्टूडेंट के दिमाग में UPSC को लेकर बहुत सारे डाउट होते हैं। इस वीडियो को देखकर आज आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आप अंत तक हमारे साथ बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। परीक्षा के लिए उम्मीदवार अपनी पात्रता सुनिश्चित कर ले। इसका मतलब यह है कि अगर आपने प्री और मेंस दोनों क्लियर कर लिए हैं और जब आपका साक्षात्कार होगा, अगर आपके उस वक्त डॉक्यूमेंट में कोई कमी पाई जाती है तो आप उम्मीदवार पद से रद्द हो जाओगे, आप निरस्त हो जाओगे। अगला पॉइंट है, आवेदन कैसे करें। आवेदन करने के लिए आयोग ने अपनी साइट दे रखी है U P S C online dot N I C dot in. इस पर जाकर आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगला पॉइंट है, उम्मीदवार के पास किसी एक फोटो पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, PAN card, passport, driving licence अथवा राज्य केंद्र सरकार द्वारा जारी किसी अन्य फोटो पहचान पत्र का विवरण होना चाहिए। आपके पास इनमें से कोई भी एक आईडी होनी चाहिए। अगला पॉइंट देखते हैं, गलत उत्तरों के लिए दंड। इसका मतलब यह है, अगर आपने कोई भी गलत क्वेश्चन दिया है तो उसके लिए आपको ऋणात्मक अंकन किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि तीन क्वेश्चन पर आपका एक अंक काट लिया जाएगा। UPSC में एक तिहाई की नेगेटिव मार्किंग होती है, तो आपका ये डाउट भी क्लियर हो जाना चाहिए कि UPSC में एक तिहाई नेगेटिव मार्किंग होती है। अगला पॉइंट है, उम्मीदवारों के मार्गदर्शन हेतु सुविधा काउंटर। UPSC ने उम्मीदवार अपने आवेदन पत्र, उम्मीदवारी आदि से संबंधित किसी भी प्रकार के मार्गदर्शन, जानकारी, स्पष्टीकरण, अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी स्पष्टीकरण चाहिए तो आपको कार्य दिवसों में प्रातः दस बजे और साढ़े पाँच बजे के बीच आयोग परिसर में गेट सी के निकट संघ लोक सेवा आयोग के सुविधा काउंटर पर व्यक्तिगत रूप से अथवा आप इन नंबरों से भी संपर्क कर सकते हैं। अगला पॉइंट है, मोबाइल फ़ोन प्रतिबंधित है। इसका मतलब यह है कि जब आपकी परीक्षा आयोजित की जा रही है उस परिसर में मोबाइल फ़ोन का प्रयोग, पेजर, किसी अन्य प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, program, device, pen drive, storage media, smart watch इत्यादि, कैमरा या ब्लूटूथ डिवाइस कोई भी आपके पास नहीं होनी चाहिए, चाहे वह बंद हो चाहे वह चालू हो, सख्त मना है। उम्मीदवारों को उनके हित में सलाह दी जाती है कि परीक्षा स्थल पर मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ सहित कोई भी प्रतिबंधित सामग्री न लाएं, क्योंकि इनकी सुरक्षा सुनिश्चित नहीं की जा सकती। मतलब आयोग इस पर कुछ भी नहीं कहेगा अगर आपका सामान खोता है या कुछ भी नुकसान होता है। अगला पॉइंट है, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे कोई भी मूल्यवान कीमती सामान परीक्षा भवन में ना लाएं, क्योंकि उनकी सुरक्षा सुनिश्चित नहीं की जा सकती। आयोग इस संबंध में किसी नुकसान के लिए उत्तरदायी नहीं होगा। आगे देखते हैं कि UPSC में किस किस पद के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। पहला पद है भारतीय प्रशासनिक सेवा, अगला पद है भारतीय विदेश सेवा, भारतीय पुलिस सेवा, भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा ग्रुप। ये सिर्फ ग्रुप ग्रुप क्या की पोस्ट है और ग्रुप क्या की इसमें सिर्फ तीन पोस्ट है। भारतीय सिविल लेखा ग्रुप, भारतीय कारपोरेट विधि, भारतीय रक्षा लेखा सेवा, भारतीय रक्षा संपदा लेखा, और भी बहुत सारे पद हैं इसमें। इसमें कम से कम दस और उन्नीस उन्नीस पद हैं इसमें। तो आगे देखते हैं, परीक्षा निम्नलिखित केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपकी जो प्री परीक्षा होगी उसके लिए आपको अपने शहर में इन सेंटरों पर आपका पेपर होगा। चलिए देखते हैं, उत्तराखंड के लिए इसमें अल्मोड़ा है और उत्तराखंड के लिए इसमें देहरादून है। अगर आपका कोई अलग राज्य है तो आप उसी अनुसार देख सकते हैं। उत्तराखंड के लिए इसमें अल्मोड़ा और देहरादून दिया गया है। आगे देखते हैं, प्रधान परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्र। प्रधान का मतलब है आपकी जब मेन परीक्षा होगी उसके लिए आपको सेंटर बताए गए हैं, जैसे अहमदाबाद, ऐजल, बेंगलुरु, भोपाल, चंडीगढ़। उत्तराखंड में सिर्फ यहाँ पर देहरादून दिया गया है। अगर आपका मेंस के लिए सिलेक्शन होगा तो आपका देहरादून में सेंटर लगेगा और आपको देहरादून में जाना होगा परीक्षा के लिए। आगे देखते हैं, आयोग यदि चाहे तो परीक्षा के उपयुक्त यथा उल्लिखित केंद्रों तथा उसके प्रारंभ होने की तारीख में परिवर्तन कर सकता है। आवेदक यह नोट करे कि चेन्नई, दिसपुर, कोलकाता और नागपुर को छोड़कर प्रत्येक केंद्र पर आवंटित होने वाले उम्मीदवारों की संख्या अधिकतम सीमा निर्धारित होगा। इसका मतलब यह है कि चेन्नई, दिसपुर, कोलकाता तथा नागपुर को छोड़कर जितने भी अलग शहर हैं उन पर जो उम्मीदवारों की संख्या होगी वह सीमित होगी। और आयोग ने यह बताया कि पहले पहले आवंटन, इसका मतलब यह है कि आप जितना जल्दी फॉर्म करेंगे आपका अपने शहर में उतना जल्दी ही वो नंबर पड़ेगा। मतलब कि आप अगर आप देहरादून में आपका नंबर आना है तो आपका देहरादून में नंबर आ जाएगा। अगर आपने लेट फॉर्म किया ले और देहरादून में सीट बढ़ जाती है तो फिर आपको और कहीं का सेंटर मिलेगा, फिर आपको बहुत परेशानी होगी। आगे देखते हैं, पूर्वोक्त प्रावधान के बावजूद आयोग को यह अधिकार है कि वह अपने विवेक अनुसार केंद्रों में परिवर्तन कर सकता है, यदि परिस्थिति की मांग ऐसी हो। सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए सभी परीक्षा केंद्र बेंचमार्क विकलांगता वाले उम्मीदवारों के लिए अब परीक्षा संबंध पदनामित केंद्रों पर होगी। जिन उम्मीदवारों को उक्त परीक्षा में प्रवेश दे दिए गए हैं उन्हें समय सारणी तथा परीक्षा स्थल स्थलों की जानकारी दे दी जाएगी। उम्मीदवारों को नोट करना चाहिए केंद्र परिवर्तन हेतु उनके अनुरोध को स्वीकार नहीं किया जाए। यहाँ एक वर्ड आया बेंचमार्क विकलांगता, इसका मतलब यह है कि आप किसी भी रूप से विकलांग हैं तो आप इस कैटेगरी में आएंगे। अगला पॉइंट देखते हैं, परीक्षा की योजना। परीक्षा की योजना में सिविल सेवा परीक्षा की दो अवस्थाएं होंगी। नीचे परिशिष्ट फर्स्ट खंड फर्स्ट के अनुसार पहले प्रधान परीक्षा के लिए उम्मीदवारों के चयन हेतु सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा वस्तुपरक तथा, इसका मतलब यह है कि पहले आपके प्री एग्जाम होंगे और प्री एग्जाम में भी आपकी दो परीक्षा होंगी। एक में आपसे सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा और एक में आपसे जनरल एप्टीट्यूड पूछा जाएगा। सेकंड पॉइंट है, उपयुक्त विभिन्न सेवा और पदों में भर्ती हेतु उम्मीदवारों का चयन करने के लिए सिविल सेवा प्रधान परीक्षा लिखित तथा साक्षात। अगर आप प्री क्लियर कर लेते हैं तो फिर आपका लिखित तथा साक्षात्कार के लिए आगे प्रोसेस चलेगा। आगे देखते हैं, केवल सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के लिए अब आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। जो उम्मीदवार प्रधान परीक्षा में प्रवेश के लिए आयोग द्वारा पात्र घोषित किए जाएंगे उनको विस्तृत आवेदन पत्र में पुनः ऑनलाइन आवेदन करना होगा जो कि उनको उपलब्ध कराए जाएंगे। प्रधान परीक्षा के लिए उम्मीदवार को जन्मतिथि श्रेणी, इसका मतलब यह है कि अगर आप प्री के लिए क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको मेंस के लिए पुनः ऑनलाइन आवेदन करना होगा, इसका मतलब ये है। आगे देखते हैं, प्रधान परीक्षा के लिए उम्मीदवार को जन्मतिथि श्रेणी ईडब्ल्यूएस व बेंचमार्क विकलांगता से युक्त व्यक्ति, भूतपूर्व सैनिक और शैक्षिक योग्यता के समर्थन में स्कैन किए दस्तावेजों प्रमाण पत्रों सहित अनिवार्य परीक्षा शुल्क के रूप के साथ विस्तृत आवेदन फॉर्म ऑनलाइन प्रस्तुत करना होगा। अगर आप जमा करने में विलंब या निर्धारित तारीख के बाद समर्थक दस्तावेज जमा करने की अनुमति नहीं होगी। ऐसा करने के परिणाम स्वरूप सिविल सेवा परीक्षा 2022 हेतु उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। अगर आयोग द्वारा दी गई तारीख के बाद आप ये फॉर्म फिल करते हैं, आयोग में जमा करते हैं, तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। आगे देखते हैं, उम्मीदवार को परीक्षा हेतु व्यक्तिगत परीक्षण साक्षात प्रारंभ होने से पहले अनिवार्य रूप से ऑनलाइन विस्तृत आवेदन पत्र में वर्ष के दौरान सिविल सेवा परीक्षा में प्रतिभागिता करने वाली केवल उन सेवाओं के संबंध में अपने वरीयता क्रम का उल्लेख करना होगा जिनके आवंटन हेतु वह इच्छुक है। इसका मतलब यह है कि जब आप मेंस क्लियर कर लेंगे तो आपको जिस जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
आगे देखते हैं, उम्मीदवार को अन्य पिछड़ा वर्ग अनुलग्नक और ईडब्ल्यूएस अनुलग्नक अनिवार्य रूप से अपलोड करना होगा। इसके अलावा जो उम्मीदवार IAS IPS को अपनी सेवा वरीयता के रूप में इंगित करना चाहते हैं, उन्हें सलाह दी जाती है कि वे सिविल सेवा परीक्षा 2022 के लिए लागू मौजूदा संवर्ग आवंटन नीति के अनुसार अपने ऑनलाइन डीएफ में वरीयता क्रम में सभी क्षेत्रों और संवर्गों को इंगित करें। डीएफओ को जमा करने में विलंब या निर्धारित तारीख के बाद समर्थक दस्तावेज जमा करने की अनुमति नहीं होगी। इसमें भी यही बताया गया है, अगर आपने मेंस क्लियर कर लिया है तो उसके बाद भी आपको डीएएफ को जमा करने में विलंब या निर्धारित तारीख के बाद समर्थक दस्तावेज जमा करने की अनुमति नहीं होगी और आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। इसमें साफ साफ लिखा है, उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। उम्मीदवार उच्चतर शिक्षा, विभिन्न क्षेत्रों में उसकी उपलब्धि, सेवा अनुभव आदि संबंधी अतिरिक्त दस्तावेज प्रमाण पत्र भी अपलोड कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर आपने किसी भी क्षेत्र में कोई भी उपलब्धि प्राप्त की है या सेवा में सेवा अनुभव है तो आप उसके दस्तावेज भी प्रमाण पत्र भी अपलोड कर सकते हैं। आगे देखते हैं पात्रता की शर्तें। इसमें राष्ट्रीयता के बारे में बताया गया है कि कि भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय विदेश सेवा और भारतीय पुलिस सेवा का उम्मीदवार भारत का नागरिक अवश्य हो। अन्य सेवाओं के उम्मीदवार को या तो भारत का नागरिक होना चाहिए या नेपाल की प्रजा या भूटान की प्रजा या ऐसे तिब्बत शरणार्थी जो भारत में स्थायी रूप से रहने के इरादे से पहली जनवरी उन्नीस सौ बासठ आ गया हो। आगे देखते हैं इसमें कोई भारतीय मूल का व्यक्ति जो भारत में स्थायी रूप से रहने के इरादे से पाकिस्तान, बर्मा, श्रीलंका, पूर्वी अफ्रीका देशों, कीनिया, उगांडा, संयुक्त गणराज्य, तंजानिया, जाम्बिया, मालवे, जेरी, इथियोपिया, वियतनाम से प्रव्रजन करके आया हो। मतलब पहले कोई कैंडिडेट इन देशों में रह रहा हो और वह भारत में परमानेंट रहने के लिए आया हो तो वह भी इसे फिल कर सकता है, वो भी इसके लिए पात्र होगा। आगे देखते हैं, परंतु ख, ग, घ, ड वर्गों के अंतर्गत आने वाले उम्मीदवारों के पास भारत सरकार द्वारा जारी किया गया पात्रता एलिजिबिलिटी प्रमाण पत्र होना चाहिए। ऐसे उम्मीदवार को भी उक्त परीक्षा में प्रवेश दिया जा सकता है जिसके बारे में पात्रता प्रमाण पत्र प्राप्त करना आवश्यक हो, किंतु भारत सरकार द्वारा उसके संबंध में पात्रता प्रमाण पत्र जारी किए जाने के बाद ही उसको नियुक्ति प्रस्ताव भेजा जाएगा। अगर आप इन किसी भी देश से रहने वाले हैं, आप भारत के हैं, तो भारत सरकार द्वारा आपको पात्रता एलिजिबिलिटी प्रमाण पत्र होना चाहिए। आगे देखते हैं, आयु सीमा देखते हैं इसमें। आयु सीमा इसमें अगर आप 1990 से पहले और एक एक अगस्त 2001 के बाद का आपका जन्म नहीं होना चाहिए। ऊपर बताए गए अधिकतम आयु सीमा में निम्नलिखित मामलों में छूट दी जाती है। अगर आप ओबीसी के हैं तो आपको तीन वर्ष की उम्मीदवारों के लिए लागू आरक्षण को पाने के लिए पात्र होंगे, मतलब आपको तीन साल का अधिक वो उम्र में मिलेगा। अगर आप 24 साल के हैं तो आप 27 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एससी और एसटी के हैं, अगर आप एससी अगर आप एससी और एसटी के हैं तो आपके लिए पाँच वर्ष तक उम्र बढ़ाई जा सकती है। आगे देखते हैं, किसी दूसरे देश के साथ संघर्ष में या किसी अशांतिग्रस्त क्षेत्र में फौजी कार्रवाई के दौरान दिव्यांगता फलस्वरूप सेवा से निर्मुक्त किए गए ऐसे रक्षा कर्मियों को अधिक से अधिक तीन वर्ष, मतलब कि जो ऐसे होंगे जो दूसरे देश के साथ संघर्ष या शांतिग्रस्त फौजी कार्रवाई के दौरान विकलांग हुए हैं, दिव्यांग हो गए हैं, उनको प्लस तीन साल की छूट मिलेगी। आगे देखते हैं, जिन भूतपूर्व सैनिकों जिनमें कमीशन प्राप्त अधिकारी, अल्पकालीन कमीशन प्राप्त अधिकारी, अल्पकालीन सेवा कमीशन प्राप्त अधिकारी शामिल, एक अगस्त 2022 को कम से कम पाँच वर्ष की सैनिक सेवा की और जो कदाचार या अक्षमता के आधार पर बर्खास्त न होकर अन्य कारणों से नियम कार्य के समाप्त होने पर कार्यमुक्त हुए हैं, इसमें वे भी सम्मिलित जिनके निर्धारित कार्य एक अगस्त 2022 से एक वर्ष के अंदर पूरे होने हैं या सैनिक सेवा से हुई शारीरिक अपंगता या अशक्तता के कारण कार्यमुक्त हैं, उनके मामले में अधिक से अधिक पाँच वर्ष, ये ऐसे भूतपूर्व सैनिकों को पचास पाँच वर्ष का बेनिफिट मिलेगा। आगे देखते हैं, आपातकाल कमीशन अधिकारियों, अल्पकालीन सेवा कमीशन अधिकारियों के मामले में अधिकतम अधिकतम पाँच वर्ष, इन्हें पाँच वर्ष की छूट मिलेगी उम्र में। आगे देखते हैं, सिविल रोजगार के लिए आवेदन कर सकते हैं और सिविल रोजगार में चयन होने पर नियुक्ति प्रस्ताव प्राप्त होने की तारीख से तीन माह के नोटिस उन्हें कार्यभाग से मुक्त किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी सेना में हैं तो आप आपको रक्षा मंत्रालय का एक प्रमाण जारी करना होगा और जब आपको नियुक्ति प्रस्ताव प्राप्त होने की तारीख से तीन माह के नोटिस पर उन्हें कार्यभाग से मुक्त किया जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है बार बार, बेंचमार्क विकलांगता। इसका मतलब यह है जो अंधता, निम्न दृश्यता, बधिर और जिन्हें सुनने में कठिनाई होती है, चलन दिव्यांगता जिसके अंतर्गत परमस्तिष्कीय पक्षघात ठीक किया गया कुष्ठ, बौनापन, अम्ल हमले के पीड़ित, मतलब जो एसिड से पीड़ित है, एसिड हमले से, पेशीय दुर्विकास, ऑटिज्म, बौद्धिक दिव्यांगता, सीखने में विशिष्ट दिव्यांग और मानसिक रोग, ई ऐसे दया के अधीन दिव्यांगतों से युक्त व्यक्तियों में बहु दिव्यांगता जिसके अंतर्गत बधिर अंधता के मामले हैं, मामले में अधिकतम दस वर्ष, मतलब कि जो बेंचमार्क विकलांगता के अंदर आते हैं ना प्लस दस साल की, अगर आपकी उम्र पच्चीस साल है तो आपको दस साल का छूट मिलेगी और आप पैंतीस की उम्र तक भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। आगे देखते हैं, आगे आयोग ने कहा कि वह वही जन्म तारीख स्वीकार करेगा जो आपके मैट्रिकुलेशन माध्यमिक विद्यालय या भारतीय विश्वविद्यालय द्वारा मैट्रिकुलेशन के समकक्ष माने गए प्रमाण पत्र पर हो। आगे देखते हैं, आगे इसमें बताया गया है अगर आपको आयोग में कुछ भी पत्राचार करना हो तो उसके लिए आपको परीक्षा का नाम, वर्ष, रजिस्ट्रेशन आईडी, अनुक्रमांक नंबर, उम्मीदवार का नाम, आवेदन प्रपत्र में दिया गया डाक का पूरा पता, वैध एवं सक्रिय ईमेल आईडी, ये सब आपको फिल करनी पड़ेगी और आपको आयोग में जाना होगा, तभी आयोग इस पर आपकी समस्या पर ध्यान देगा, नहीं तो वो इसे कैंसिल कर देगा। आप पोस्ट स्पीड भी कर सकते हो या खुद जाकर आयोग में भी जमा कर सकते हैं। आगे देखते हैं न्यूनतम शैक्षिक योग्यता। इस न्यूनतम शैक्षिक योग्यता में विश्वविद्यालय के रूप में मानी गई किसी अन्य शिक्षा संस्था की स्नातक डिग्री अथवा समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। मतलब कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, आपके पास ग्रेजुएशन होने चाहिए, तब जाकर आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें और भी बहुत सी कंडीशन दी गई है, जैसे कि जिन उम्मीदवारों के पास ऐसी व्यावसायिक और तकनीकी योग्यताएँ हों जो सरकार द्वारा व्यावसायिक तकनीकी डिग्रियों के समकक्ष मान्यता प्राप्त हो, में भी उक्त परीक्षा में बैठने के पात्र होंगे। मतलब आप आपके पास व्यावसायिक हो या तकनीकी डिग्री हो तब भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। आगे और पात्रता दी गई इसमें, जिन उम्मीदवारों ने अपनी अंतिम व्यावसायिक एमबीबीएस अथवा कोई अन्य समकक्ष चिकित्सा परीक्षा पास की हो लेकिन उन्होंने सिविल सेवा प्रदान परीक्षा का आवेदन पत्र प्रस्तुत करते समय अपना इंटर्नशिप पूरा नहीं किया है तो वे भी अनंतिम रूप से परीक्षा में बैठ सकते हैं, बशर्ते कि वे अपने आवेदन प्रपत्र के साथ संबंधित विश्वविद्यालय संस्था के प्राधिकारी से इस आशय इस आशय के प्रमाण पत्र की एक प्रति प्रस्तुत करें। उन्होंने अपेक्षित अंतिम व्यावसायिक चिकित्सा परीक्षा पास कर ली। ऐसे मामलों में उम्मीदवारों को साक्षात्कार के समय विश्वविद्यालय के संस्था संबंधित सक्षम अधिकारी से अपनी मूल डिग्री अथवा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने होंगे कि उन्होंने डिग्री प्रदान करने हेतु सभी अपेक्षाएँ जिनमें इंटर्नशिप पूरा करना भी शामिल है पूरी कर ली है। मतलब कि आप अगर एम व्यवसाय एम बी बी एस कर रहे हैं और आप अभी पढ़ रहे हैं, आपकी इंटर्नशिप पूरी नहीं हुई, तो आप तब भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन जब आपका साक्षात्कार होगा तो आपको एक प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा जिसमें आप अपनी मूल डिग्री अथवा प्रमाण पत्र दिखाएंगे। आगे देखते हैं अवसरों की संख्या कि आप कितनी बार ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें देखते हैं, अगर आप वो एस टी और एस सी से हैं तो आपके लिए कोई सीमा नहीं है, मतलब कि आप कितनी भी बार फिल कर सकते हैं। एस टी एस सी के लिए कोई सीमा नहीं है, जबकि ओ बी सी, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के लिए नौ वर्ष मतलब नौ बार की वो है, आप नौ बार फॉर्म फिल कर सकते हैं, जबकि एस सी और एस टी के लिए कोई सीमा नहीं है और O B C E W S सिर्फ नौ बार फिल कर सकते हैं। आगे देखते हैं, परीक्षा में अवसरों का लाभ उठाने वाले उम्मीदवारों की श्रेणियां यथा सामान्य को, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को, ई डब्ल्यू एस, अनुसूचित जाति को, अनुसूचित जाति को, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग को, अन्य पिछड़ा वर्ग, बेंचमार्क, विकलांगता वाले व्यक्तियों को पी डब्ल्यू बी डी से दर्शाया गया है। टिप्पणी, प्रारंभिक परीक्षा में बैठने को सिविल सेवा परीक्षा में बैठने का एक अवसर माना जाएगा। इसका मतलब ये है, अगर आपने एक बार प्री में बैठ जाना है तो आपका एक अवसर गिना जाएगा। आगे देखते हैं, यदि उम्मीदवार पर प्रारंभिक परीक्षा के किसी एक प्रश्न पत्र में वस्तुत परीक्षा देता है तो यह मान लिया जाएगा कि उसने एक अवसर प्राप्त कर लिया है। इसका मतलब यह है, जैसे ओबीसी के नौ अवसर हैं, अगर कोई भी स्टूडेंट एक बार प्री में बैठ जाता है तो वो सिर्फ फिर उसका एक कट जाएगा और वह आठ बार फिर दे सकता है, मतलब कि प्री देने से आपका एक अवसर खत्म हो जाएगा। आगे देखते हैं, परीक्षा के लिए आवेदन करने पर प्रतिबंध। यह पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई उम्मीदवार किसी पूर्व परीक्षा के परिणाम के आधार पर भारतीय प्रशासनिक सेवा अथवा भारतीय मूल विदेश सेवा में नियुक्त हो जाता है और उस सेवा का सदस्य बना रहता है तो वह इस परीक्षा अर्थात सिविल सेवा परीक्षा 2022 में प्रतियोगी बने रहने का पात्र नहीं होगा। इसका मतलब यह है कि अगर आप ये परीक्षा जो परीक्षा होने वाली है या जो होगी, अगर आप उससे पहले इस परीक्षा UPSC में सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप जो नेक्स्ट होने वाली है आप उसके पात्र नहीं रहेंगे। आगे देखते हैं, यदि ऐसा कोई उम्मीदवार सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2022 के समाप्त होने के पश्चात भारतीय प्रशासनिक सेवा विदेश सेवा में नियुक्त हो जाता है तो वह सेवा का सदस्य बना रहता है, तो वह सिविल सेवा प्रधान परीक्षा 2022 बैठने का पात्र नहीं होगा। इसका मतलब यह है कि अगर आपने पहले से फॉर्म फिल कर रखा है, आप उसका आप में आपका उसमें सिलेक्शन हो जाता है और आपने एक और फॉर्म भर रखा है, अगर आप उसमें नियुक्त हो जाते हैं तो आपने जो नया फॉर्म भरा है उसमें आप अपात्र घोषित हो जाते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, यह भी व्यवस्था है कि सिविल सेवा प्रधान परीक्षा 2022 के प्रारंभ होने के पश्चात किंतु उसके परीक्षा परिणाम से पहले किसी उम्मीदवार की भारतीय प्रशासनिक सेवा भारतीय विदेश सेवा में नियुक्ति हो जाती है वह उस सेवा का सदस्य बना रहता है तो सिविल सेवा परीक्षा 2022 के परिणाम के आधार पर उसे किसी पद पर नियुक्त है तो विचार नहीं किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर UPSC का कोई रिजल्ट आने वाला है, उससे आपका, उससे पहले आपका कोई सिलेक्शन होगा या होने वाला है तो आप, आपका जो मेरिट। अगला पॉइंट है, ऐसे उम्मीदवार जिन्हें किसी पूर्व परीक्षा के परिणाम के आधार पर भारतीय पुलिस सेवा के लिए नियुक्त किया गया है और वे अभी भी सेवा के सदस्य बने हुए हैं, सिविल सेवा 2022 में भारतीय पुलिस सेवा का विकल्प चुनने के पात्र नहीं होने के। मतलब कि अगर आप पहले से पुलिस सेवा के लिए नियुक्त किए गए हैं और जो नेक्स्ट वो एग्ज़ाम होने वाला है तो आप उसमें उसी पद को सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। आगे देखते हैं, इसमें आगे चिकित्सा एवं शारीरिक मानक दे रखा है। इसमें उम्मीदवारों को दिनांक भारत के राज्य असाधारण में प्रकाशित परीक्षा की नियमावली के अट्ठारह परिशिष्ट तीन में शारीरिक परीक्षा के बारे में विनियमों के अनुरूप शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। आगे देखते हैं शुल्क। शुल्क की बात करते हैं तो महिलाओं, महिला, एससी और एसटी और बेंचमार्क दिव्यांगों को छोड़कर सबके लिए सौ फीस है। महिलाओं, एससी और एसटी के लिए कोई फीस नहीं है और जो विकलांग हैं उनके लिए भी कोई फीस नहीं है, जबकि ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस इनके लिए सौ रुपये की फीस है। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं आयोग ने साफ बताया है जो उम्मीदवार भुगतान के लिए नगद भुगतान प्रणाली का चयन करते हैं, मतलब कि आप नगद पैसे जमा कर रहे हैं फॉर्म फिल करने के, तो सिस्टम द्वारा सर्जित पे इन स्लिप को मुद्रित करें और अगले दिन भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की शाखा के काउंटर पर शुल्क जमा करवाएँ। नगद भुगतान प्रणाली का विकल्प अंतिम तिथि से एक दिन पहले अर्थात दिनांक मानने बाद लास्ट तारीख बाईस है फॉर्म फिल करने की, तो आपको इक्कीस को ही बैंक में जाकर फीस जमा करनी होगी। इसका मतलब यह है जो उम्मीदवार अपने पेन स्लिप का सर्जन इसके निष्कर्ष होने से पहले कर लेते हैं, वह अंतिम तिथि को बैंक के कार्य समय के दौरान एसबीआई की शाखा में काउंटर पर नगद भुगतान कर सकते हैं। वे उम्मीदवार जो वैध पे इन स्लिप होने के बावजूद किसी कारण बस अंतिम तिथि को बैंक के कार्य समय के दौरान एसबीआई की शाखा में नगद भुगतान करने में असमर्थ रहते हैं तो उनके पास कोई अन्य ऑफलाइन विकल्प उपलब्ध नहीं होगा, लेकिन वे अंतिम तिथि अर्थात इतने को छः बजे तक ऑनलाइन डेबिट कार्ड अथवा इंटरनेट बैंकिंग के भुगतान के विकल्प का चयन कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि बैंक, अगर आप बैंक में गए हैं और किसी कारण आपका भुगतान नहीं हुआ है तो आपके पास अन्य ऑफलाइन का कोई विकल्प नहीं बचता है। फिर आपको अपनी फीस ऑनलाइन डेबिट या क्रेडिट कार्ड अथवा इंटरनेट बैंकिंग भुगतान के लिए द्वारा ही की जाएगी। आगे देखते हैं, जिन आवेदकों के मामले में बैंक से भुगतान संबंधी विवरण प्राप्त नहीं हुए हैं, उन्हें फर्जी भुगतान मामला समझा जाएगा। ऐसे सभी आवेदकों की सूची ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के अंतिम दिन के बाद दो सप्ताह के भीतर आयोग की वेबसाइट पर करा दी जाएगी। इसका मतलब यह है कि अगर आपने बैंक में अपनी फीस जमा कराई और बैंक द्वारा आयोग को उसका कोई विवरण नहीं दिया गया है तो आयोग आपका नाम दो सप्ताह के अंदर आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा देगा। आगे देखते हैं, इन आवेदकों को ईमेल के जरिए सूचित किया जाएगा कि आयोग को किए गए अपने भुगतान के प्रमाण की प्रति प्रस्तुत करें। आवेदकों को इसका प्रमाण दस दिनों के भीतर दस्ती अथवा स्पीड पोस्ट के जरिए आयोग को भेजना होगा। यदि आवेदक की ओर से कोई प्रत्युत्तर प्राप्त नहीं होता है तब उसका आवेदन पत्र तत्काल अस्वीकार कर दिया जाए। इस संबंध में आगे कोई पत्राचार नहीं होगा। इसका मतलब यह है कि आपकी फीस कट गई है और आप, आपका नाम उस लिस्ट में आ गया है, तो आपको क्या करना होगा, आपको उस भुगतान के प्रमाण की प्रति प्रस्तुत करनी होगी, उसे स्पीड पोस्ट के जरिए आयोग को भेजना होगा। नहीं तो आयोग, अगर आप इसका कोई उत्तर नहीं देंगे, आप नहीं भेजेंगे, तो आयोग आपका आवेदन पत्र तत्काल अस्वीकार कर देगा। आगे देखते हैं, सभी महिला उम्मीदवारों, एससी, एसटी और दिव्यांग व्यक्ति श्रेणी के उम्मीदवारों को शुल्क के भुगतान से छूट प्राप्त है। मतलब कि महिलाओं, एससी, एसटी और बेंचमार्क दिव्यांग, मतलब कि जो दिव्यांग है चाहे वो किसी भी प्रकार से, उनके शुल्क के भुगतान से छूट प्राप्त है। मतलब उनकी फॉर्म फिल करने की फीस शून्य होगी। तथा अन्य पिछड़े वर्ग मतलब कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उम्मीदवारों को शुल्क में छूट प्राप्त नहीं है, मतलब कि इनके लिए कोई शुल्क में छूट प्राप्त नहीं है तथा उन्हें निर्धारित पूर्ण शुल्क का भुगतान करना होगा। इसका मतलब यह है कि इन्हें सौ रुपये का भुगतान करना होगा, जो कि आयोग की फीस है। आगे देखते हैं, आगे इसमें किसी भी स्थिति में आयोग को भुगतान के लिए किए गए शुल्क की वापसी के किसी भी दावे पर न तो विचार किया जाएगा और न ही शुल्क को किसी अन्य परीक्षा या चयन के लिए आरक्षित रखा जाएगा। यदि कोई उम्मीदवार 2021 में ली गई सिविल सेवा परीक्षा में बैठा हो और अब इस परीक्षा में प्रवेश पाने के लिए आवेदन पत्र करना चाहता हो तो उसे परीक्षा फल या नियुक्ति प्रस्ताव की प्रतीक्षा किए बिना ही अपना आवेदन पत्र भर देना चाहिए। इसका मतलब यह है कि आपने 2021 में UPSC का फॉर्म फिल किया था, आपने एग्ज़ाम दिया और 2022 में भी आप भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं और एग्ज़ाम को दे सकते हैं। यह आयोग ने साफ-साफ लिखा है कि आप प्रतीक्षा किए बिना ही अपना आवेदन पत्र भर देना चाहिए। आगे देखते हैं, प्रधान परीक्षा में जिन उम्मीदवारों को प्रवेश पत्र दिया जाएगा उनको पुनः दो सौ रुपये के शुल्क का भुगतान करना होगा। इसका मतलब यह है कि जब आप प्री क्वालिफाई कर लेंगे और जब आपका मेंस का दोबारा फॉर्म फिल करना होगा तो उसके लिए आपको दो सौ रुपये जमा करने होंगे और आपको सारे डॉक्यूमेंट्स जो आयोग बताएगा आपको आयोग में जमा कराने होंगे। आगे देखते हैं, आयोग ने स्टूडेंट को निम्नलिखित कदाचार का दोषी आयोग द्वारा दोषी घोषित हो चुका हो। अगर आप इनमें से कुछ भी गलत करते हैं तो आप आयोग द्वारा दोषी घोषित किए जा सकते हैं, जैसे गैरकानूनी रूप से परितोषण की पेशकश करना, दबाव डालना, परीक्षा आयोजित करने से संबंधित किसी व्यक्ति को ब्लैकमेल करना अथवा उसे ब्लैकमेल करने की धमकी देना, नाम बदलकर परीक्षा दी है अथवा किसी अन्य व्यक्ति से छद्म रूप से कार्य साधन कराया। इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, जैसे आवेदन फॉर्म में वास्तविक फोटो हस्ताक्षर के स्थान पर असंगत फोटो अपलोड करना। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर आप इनमें से कुछ भी गलत करते हैं तो आपको आयोग दोषी करार देगा और आप आगे भविष्य में फॉर्म नहीं फिल कर सकते। आगे इसमें क्या बताया कि परीक्षा के दौरान मोबाइल फ़ोन चाहे वह स्विच ऑफ ही क्यों ना हो, फेजर या किसी अन्य प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या प्रोग्राम किए जा सकने वाला डिवाइस, पेन ड्राइव जैसा कोई स्टोरेज मीडिया, स्मार्ट वॉच इत्यादि, कैमरा, ब्लूटूथ डिवाइस, कोई अन्य उपकरण, संचार यंत्र के प्रयोग किए जा सकने वाला कोई अन्य संबंधित उपकरण, चाहे वह बंद हो या चालू, प्रयोग करते हुए आपके पास लाया गया हो अथवा आगे परीक्षा की अनुमति देते हुए उम्मीदवार को भेजे गए प्रमाण पत्रों के साथ जारी आदेशों का उल्लंघन किया है। इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ का उल्लंघन करते हैं तो आपको दोषी करार दिया जाएगा और केंद्रीय सरकार द्वारा उसके अधीन किसी भी नौकरी से विवर्जित किया जाएगा। मतलब कि आप कोई भी फीम फॉर्म फिल नहीं कर सकते और परीक्षा तथा चयन के लिए विवर्जित किया जाएगा। आगे देखते हैं आयोग के साथ पत्र व्यवहार। इसका मतलब यह है कि अगर आपसे आप आयोग से कुछ भी पूछना चाहते हैं या आपसे कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, कोई मार्गदर्शन चाहते हैं, तो आप आयोग को आपको लिखना होगा और आपको आयोग को अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी, रोल नंबर इत्यादि चीज़ सब फिल करनी होगी। आगे देखते हैं, इसमें लिखा है उम्मीदवार ध्यान रखें कि प्रवेश प्रमाण पत्र कहीं कहीं नाम तकनीकी कारणों से संक्षिप्त रूप में लिखे जा सकते हैं। उम्मीदवार को आयोग की वेबसाइट से एक से अधिक ई प्रवेश प्रमाण पत्र डाउनलोड करने की स्थिति में परीक्षा देने के लिए उनमें से केवल एक ही प्रवेश प्रमाण पत्र का उपयोग करना चाहिए तथा अन्य आयोग के कार्यालय को सूचित करना चाहिए। आगे देखते हैं, इसमें बताया गया है कि प्रारंभिक परीक्षा केवल प्राक चयन परीक्षण है, मतलब कि जो आपकी प्री की परीक्षा होती है केवल आपका प्राक मेन परीक्षा के लिए सिर्फ चयन है। आगे देखते हैं, इसलिए आयोग द्वारा इस संबंध में सफल तथा असफल उम्मीदवारों को कोई अंक पत्र नहीं भेजा जाएगा और कोई पत्र व्यवहार नहीं किया जाएगा। उम्मीदवार को यह सुनिश्चित अवश्य कर लेना चाहिए कि आवेदन में उसके द्वारा दी गई ईमेल आईडी मान्य और सक्रिय हो। आगे देखते हैं, इसमें लिखा है आरक्षण का लाभ प्राप्त करने हेतु पात्रता।
अगर किसी भी उम्मीदवार को समुदाय संबंधी आरक्षण का लाभ उसकी जाति को केंद्र सरकार द्वारा जारी आरक्षित समुदाय संबंधी सूची में शामिल किए जाने पर ही मिलेगा। सिविल सेवा परीक्षा के अन्य पिछड़ा वर्ग श्रेणी के उम्मीदवार को अनिवार्य रूप से वित्त वर्ष 2020, 21, 19, 20 और 2018-19 के दौरान आय के आधार पर अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। अगर आपको आरक्षण का लाभ चाहिए तो आपको नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र देना होगा। आगे देखते हैं, कोई उम्मीदवार आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग मतलब कि ई डब्ल्यू एस के आरक्षण के लाभ का पात्र तभी माना जाएगा यदि वह केंद्र सरकार द्वारा जारी शर्तों को पूरा कर रहा हो, उसके पास वित्त वर्ष 2020-21 हेतु अपेक्षित आय के आधार पर आय एवं संपत्ति प्रमाण पत्र मौजूद हो। आगे देखते हैं, श्रेणी में परिवर्तन। इसका मतलब यह है कि अगर आपने फॉर्म फिल करते हुए अपने आप को एससी फिल कर दिया है या ओबीसी फिल कर दिया है और आप है जनरल के, अगर आप फिर आप उसको जनरल में चेंज करना चाहते हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा। ये आयोग ने साफ-साफ मना किया है। इसलिए आप जब भी फॉर्म फिल करें तो आप फॉर्म को सही सही तरीके से फिल करें और उसे कई बार चेक करें कि फॉर्म सही फिल हुआ है। आगे देखते हैं, आगे इसमें प्रारंभिक परीक्षा के बारे में बताया गया है। जैसे कि इस परीक्षा में दो अनिवार्य प्रश्न पत्र होंगे जिसमें प्रत्येक प्रश्न 200 अंकों का होगा। प्री, प्री एग्जाम में दो प्रश्न पत्र होते हैं, पहला और सेकंड। पहला आपको क्लियर करना होता है, जबकि सेकंड में आपको सिर्फ 33% नंबर लाने होते हैं। चलिए देखते हैं, दोनों ही प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पीय के प्रकार के होते हैं, मतलब कि एमसीक्यू टाइप के होते हैं। सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का सेकंड अर्हक पेपर होगा, मतलब कि सेकंड पेपर आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, मतलब कि इसमें आपको 33% अंक लाने होंगे, आप इसे क्लियर कर लेंगे। आगे देखते हैं, प्रश्न पत्र हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में तैयार किए जाएंगे, मतलब कि जो प्रश्न पत्र का पैटर्न होगा वो हिंदी में भी आएगा और अंग्रेजी में भी आएगा। आगे देखते हैं, जो उम्मीदवार दृष्टिहीन, चलने में असमर्थ, परमस्तिष्कीय पक्षाघात से पीड़ित उम्मीदवार, उनको न्यूनतम 40% तक असमता को प्रभावित करती है। इनको मतलब कि पेपर में 20 मिनट अधिक मिलेगी, 20 मिनट अधिक मिलेगी। आगे देखते हैं, प्रधान परीक्षा।
बहुत से बच्चों को प्रधान परीक्षा में बहुत से डाउट होते हैं, चलिए आज इन डाउट को क्लियर करते हैं। प्रधान परीक्षा लिखित परीक्षा में निम्नलिखित प्रश्न पत्र होंगे। प्रश्न पत्र क्या है? संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं में से उम्मीदवार द्वारा चुनी गई कोई एक भारतीय भाषा। आठवीं अनुसूची में वर्तमान में बाईस भाषाएं और आप इन बाईस भाषाओं में से किसी भी एक भाषा का चयन कर सकते हैं प्रश्न पत्र क्या का उत्तर देने के लिए, और यह तीन सौ अंक का होगा। प्रश्न पत्र ख, प्रश्न पत्र ख अंग्रेजी वरीयता क्रम के लिए जिन प्रश्न पत्रों को आधार बनाया जाएगा, यह भी तीन सौ अंकों का होगा और आपको प्रश्न पत्र क्या और ख केवल क्वालिफाई करने हैं, इनके मेरिट में नंबर नहीं जुड़ते हैं, इनको सिर्फ आपको पास करना होता है। और इसमें आपको सिर्फ पच्चीस परसेंट हिंदी में और पच्चीस परसेंट इंग्लिश में लाने होते हैं। अगर आपका सौ नम-, तीन सौ नंबर का पेपर है तो आपको तो आपको सिर्फ पिछहत्तर नंबर हिंदी में लाने होंगे और पिछहत्तर नंबर ही आपको इंग्लिश में लाने होंगे, तो आप इन दोनों पत्रों को क्वालिफाई कर जाएंगे। आगे देखते हैं प्रश्न पत्र फर्स्ट। प्रश्न पत्र फर्स्ट में निबंध लिखना होता है और यह ढाई सौ अंक का होता है। आगे जितने भी प्रश्न पत्र होंगे वे ढाई सौ अंक के होंगे, जबकि इंटरव्यू दो सौ पिछहत्तर नंबर का होता है। तो पहला पेपर आपका निबंध होगा और यह मेरिट लिस्ट में इसके नंबर जुड़ेंगे। जो ये सात पेपर है इनसे ही मेरिट लिस्ट बनती है, जबकि जो ऊपर है हिंदी इंग्लिश इनका मेरिट में नंबर नहीं जुड़ते हैं। तो पहला पेपर निबंध हो गया। दूसरा पेपर सामान्य अध्ययन फर्स्ट, यह भी ढाई सौ अंक का होगा और इसमें ये सब्जेक्ट दिए गए हैं, आप इन्हें भी देख सकते हैं। सामान्य अध्ययन सेकंड, इसमें शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध, यह भी ढाई सौ नंबर का होगा। प्रश्न पत्र फोर, यह भी सामान्य अध्ययन। थर्ड, प्रौद्योगिकी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा, आपदा, यह भी ढाई सौ अंक का होगा। प्रश्न पत्र फाइव, यह भी सामान्य अध्ययन से रिलेटेड है, उसमें नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि, यह भी ढाई सौ अंक का होता है। और अगले दो जो प्रश्न पत्र होते हैं वैकल्पिक प्रश्न पत्र हैं। वैकल्पिक पर, विषय प्रश्न पत्र का मतलब है कि ये सब्जेक्ट आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप बॉटनी, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, मैथ, भौतिकी, इतिहास, इन किसी भी विषय में आप सबसे अच्छे हैं, आपको सबसे ज़्यादा इनके बारे में नॉलेज है, तो आप उसी वैकल्पिक विषय में उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और अपने अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। यह भी ढाई सौ ढाई सौ अंक हैं। उपयोग लिखित परीक्षा का कुल टोटल सत्रह सौ पचास होता है। अगर आप मेन परीक्षा को क्वालिफाई कर लेते हैं तो फिर आपका व्यक्तिगत परीक्षण होता है जो कि दो सौ पचहत्तर नंबर का होता है। आगे देखते हैं कुल योग यह दो हज़ार पच्चीस हो जाता है और दो हज़ार पच्चीस में ही आपको अधिक से अधिक नंबर लाने होते हैं जिसमें आप मेरिट में ऊपर रैंक करेंगे। तो आप जितने ज़्यादा इनमें नंबर लाएंगे उतनी आपकी अधिक रैंक होगी।
आगे देखते हैं, इस प्रतियोगिता परीक्षा में दो क्रमिक चरण हैं। ये तो एक प्री का होता है और एक मेंस और फिर साक्षात लिखित और साक्षात्कार। आगे देखते हैं, ये देखते हैं इम्पोर्टेंट भारतीय भाषा और अंग्रेजी के प्रश्न पत्र। प्रश्न पत्र क्या है? प्रश्न पत्र क्या है? मैट्रिकुलेशन अथवा समकक्ष स्तर के होंगे जिनमें केवल अर्हता प्राप्त करनी होगी। इन प्रश्न पत्रों को पत्रों में प्राप्त अंकों को योग्यता क्रम निर्धारित करने में नहीं गिना जाएगा, मतलब कि इनके अंक अंक मेरिट लिस्ट में नहीं जोड़े जाएंगे। और जो भारतीय भाषा और अंग्रेजी के प्रश्न पत्र होंगे मैट्रिकुलेशन अथवा समकक्ष मतलब कि दसवीं के पैटर्न पर होंगे। आगे देखते हैं, सभी उम्मीदवारों के निबंध, सामान्य अध्ययन तथा वैकल्पिक विषय के प्रश्न पत्रों का मूल्यांकन भारतीय भाषा तथा अंग्रेजी के उनके अर्हक प्रश्न पत्र के साथ ही किया जाएगा, परंतु निबंध, सामान्य अध्ययन तथा वैकल्पिक विषय प्रश्न पत्रों पर केवल ऐसे उम्मीदवारों के मामले में विचार किया जाएगा जो इन हर अर्हक प्रश्न पत्रों में न्यूनतम अर्हता मानकों के रूप में भारतीय भाषा में 25% अंक तथा अंग्रेजी में 25% अंक प्राप्त करते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर आप जो शुरू के दो प्रश्न है क्या और क्या, अगर आप उनमें 25-25% अंक नहीं लाते हैं तो आपको मेरिट लिस्ट में नहीं गिना जाएगा। तो इसलिए आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों क्वालिफाई करने होंगे। आगे देखते हैं इम्पोर्टेंट, तथापि भारतीय भाषाओं का प्रथम प्रश्न पत्र उन उम्मीदवारों के लिए अनिवार्य नहीं होगा जो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड तथा सिक्किम राज्य हैं। इसका मतलब यह है कि जो प्रश्न पत्र क्या है वह अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम इन राज्यों पर लागू नहीं होगा। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इसमें भाषा के माध्यम साहित्य के लिए उम्मीदवारों द्वारा लिपियों का उपयोग निम्न अनुसार किया जाएगा। अगर आप असमिया असम के हैं तो आपके लिए लिपि असमिया होगी, आप बंगाली हैं तो बंगाली होगी, अगर आप गुजराती हैं तो गुजराती लिपि का प्रयोग होगा, हिंदी है तो देवनागरी लिपि। ऐसे यहाँ सब राज्यों की अलग अलग लिपि दी गई है, आप सभी देख सकते हैं। नेपाली की भी देवनागरी लिपि है, उड़िया की उड़िया है, पंजाबी की गुरुमुखी है, संस्कृत की देवनागरी है, सिंधी की देवनागरी अरबी है, तमिल की तमिल है, तेलुगु की तेलुगु, उर्दू की फारसू, जबकि बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली इन सब की देवनागरी लिपि, जबकि संथाली की आलची की भी एक लिपि है।
यहाँ पे लिखा भी है, संथाली भाषा के लिए प्रश्न पत्र देवनागरी लिपि में छपेंगे, किंतु उम्मीदवारों को उत्तर पत्र देने के लिए देवनागरी या ओलचिकी लिपि का प्रयोग विकल्प होगा। मतलब कि आप देवनागरी लिपि या ओलचिकी लिपि में दोनों में से किसी भी में उत्तर दे सकते हैं। अब हम उन वैकल्पिक विषयों की बात करते हैं जो लास्ट में दो वैकल्पिक विषय दिए गए हैं कि इनमें कौन कौन से विषय होते हैं। चलिए देखते हैं। वैकल्पिक विषयों में कृषि विज्ञान, पशुपालन, नरविज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, सिविल इंजीनियर, वाणिज्य शास्त्र, लेखा विधि, अर्थशास्त्र, विद्युत इंजीनियर, भूगोल, भूविज्ञान, इतिहास, विधि, प्रबंधन, गणित, ये सब वैकल्पिक विषय हैं। अगर आपका इनमें से कोई भी विषय मजबूत हो तो आप उसे ही सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आगे भी दिए गए यांत्रिक इंजीनियरिंग, चिकित्सा विज्ञान, दर्शन शास्त्र, भौतिकी, आगे भी बहुत से विषय हैं इसमें। राजनीतिक विज्ञान, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, मनोविज्ञान, लोक प्रशासन, समाजशास्त्र, सांख्यिकी, प्राणी विज्ञान, निम्नलिखित भाषाओं में से किसी एक भाषा का साहित्य, मतलब आप इन किसी भी भाषा में से किसी भी भाषा का साहित्य चुन सकते हैं। आगे देखते हैं, परीक्षा के प्रश्न पत्र प्रारंभिक विवरणात्मक प्रकार के होंगे। प्रत्येक प्रश्न पत्र तीन घंटे की अवधि का होगा। अर्हक भाषाओं प्रश्न पत्र क्या ख को छोड़कर उम्मीदवारों को सभी प्रश्नों के उत्तर संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भी भाषा या अंग्रेजी में देने का विकल्प होगा। इसके बावजूद ऐसे उम्मीदवारों को वैकल्पिक पेपर अंग्रेजी में लिखने का भी विकल्प होगा यदि उन्होंने अर्हक भाषा पेपर क और ख को छोड़कर पेपर एक से पाँच को भारत के संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं में से किसी एक में लिखने का विकल्प चुना है। तो आप ये भी देख सकते हैं, भाषा से रिलेटेड है कि आपको कौन सी भाषा में पेपर देना है और कौन सी में नहीं देना है। आगे देखते हैं, भाषा के साहित्य के प्रश्न पत्रों को छोड़कर केवल हिंदी तथा अंग्रेजी में तैयार किए जाएंगे। जो प्रश्न पत्र होंगे वे केवल हिंदी तथा अंग्रेजी में तैयार किए जाएंगे, केवल भाषा के साहित्य प्रश्न पत्रों को छोड़कर। आगे देखते हैं इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें साक्षात्कार, जिसे सबका सब स्टूडेंट को डर रहता है कि साक्षात्कार में क्या होता है। तो चलिए इसे भी देखते हैं। साक्षात्कार या व्यक्तिगत परीक्षण, उम्मीदवार का साक्षात्कार या व्यक्तिगत परीक्षण एक बोर्ड द्वारा होगा जिसके सामने उम्मीदवार के परिचय वर्त का अभिलेख होगा। मतलब कि आपकी सब डिटेल, आपने कौन सी क्लास टेंथ कब किया, ट्वेल्थ कब किया, बीएससी कब की, आपने क्या क्या किया है, सब डिटेल उनके पास होगी। आगे देखते हैं, उससे सामान्य रुचि की बातों पर प्रश्न पूछे जाएंगे। यह साक्षात्कार व्यक्तिगत परीक्षण इस उद्देश्य से होगा कि सक्षम और निष्पक्ष परीक्षकों का बोर्ड यह जान सके कि उम्मीदवार लोक सेवा के व्यक्तिगत की दृष्टि से उपयुक्त है या नहीं। यह परीक्षा उम्मीदवार की मानसिक क्षमता को जांचने के अभिप्राय से की जाती है। मोटे तौर पर इस परीक्षा का प्रयोजन वास्तव में न केवल उसके बौद्धिक गुणों को अपितु उसके सामाजिक लक्षणों और सामाजिक घटनाओं में उसकी रुचि का भी मूल्यांकन करना होता है।
इसमें उम्मीदवार की मानसिक सतर्कता, आलोचनात्मक ग्रहण शक्ति, स्पष्ट तर्कसंगत प्रतिपादन की शक्ति, संतुलित निर्णय की शक्ति, रुचि की विविधता और गहरे नेतृत्व, सामाजिक संगठन की योग्यता, बौद्धिक और नैतिक ईमानदारी की जांच भी की जा सकती है। अगला पॉइंट देखते हैं, साक्षात्कार व्यक्तिगत परीक्षण में प्रति परीक्षण क्रॉस एग्जामिनेशन की प्रणाली नहीं अपनाई जाती। इसमें स्वाभाविक वार्तालाप के माध्यम से उम्मीदवार के मानसिक गुणों का पता लगाने का प्रयत्न किया जाता है, परंतु वह वार्तालाप एक विशेष दिशा में और एक विशेष प्रयोजन से किया जाता है। आगे देखते हैं, साक्षात्कार व्यक्तिगत परीक्षण उम्मीदवारों के विशेष या सामान्य ज्ञान की जांच करने के प्रयोजन से नहीं किया जाता है। मतलब कि इसमें आपके सामान्य ज्ञान की जांच नहीं होती, क्योंकि उसकी जांच लिखित प्रश्न पत्रों से पहले ही हो जाती है। उम्मीदवारों से आशा की जाती है कि वे न केवल अपने शैक्षणिक विशेष विषयों में ही पारंगत हो, बल्कि उन घटनाओं पर भी ध्यान दें जो उनके चारों ओर अपने राज्य या देश के भीतर बाहर घट रही हैं, तथा आधुनिक विचारधारा और नई नई खोजों में भी रुचि ले, जो कि किसी सुशिक्षित युवक युवक में जिज्ञासा पैदा कर सकती है। तो ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको अब भी कोई डाउट रहता है, आपके मन में अब भी कोई शंका है UPSC को लेकर, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको इसमें अब भी कोई डाउट है या कोई बात छूट गई है, आपको कुछ और पूछना है, आपके मन में और कोई शंका है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।